दोस्तों नमस्कार, कक्षा आठवीं वाले स्टूडेंट के लिए प्रश्न बैंक आ चुकी है विज्ञान विषय की। कक्षा आठवीं विज्ञान विषय की ये प्रश्न बैंक आपकी वार्षिक परीक्षा के लिए जारी की गई है। इस प्रश्न बैंक में आपको सभी प्रश्नों के उत्तर बताए जाएंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज के हमारे प्रश्न बैंक के सभी प्रश्नों के उत्तर जो आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट साबित होंगे। कक्षा आठवीं विषय विज्ञान। देखिए, प्रश्न को पढ़कर नीचे दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनकर लिखिए। खरपतवार हटाने की क्रिया को कहते हैं, तो खरपतवार हटाने की क्रिया को निराई बोला जाता है। अगला प्रश्न है, निम्न में से रबी की फसल का सही युग्म है, तो यहाँ पर गेहूं और जो चना है वो रबी की फसल में आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा आप सभी, वन्य जीव है प्राकृतिक संसाधन, तो यहाँ पर समाप्त होने वाले, कैसे हैं? समाप्त होने वाले हैं। इसके बाद जेम जेली एवं स्क्वैश का परिरक्षण किया जाता है, तो किसके द्वारा किया जाता है? चीनी के द्वारा किया जाता है। निम्न में से किसका ज्वलन ताप अधिक होता है? तो जो ज्वलन ताप है वो सूखी हुई घास का अधिक होता है, ये जल्दी जलती है। इसके बाद में देखेंगे आप सभी, पहेली ने गुथे हुए आटे को दबाकर समतल चपाती का आकार दिया, यह परिवर्तन किस बल के कारण हुआ? तो ये पेशी बल के कारण हुआ है। कौन से बल के कारण हुआ है? पेशीय बल। अगला प्रश्न आप याद रखेंगे, प्रति सेकंड होने वाले दोलनों की संख्या कहलाती है, तो दोलन की आवृत्ति कहलाती है। दोलन की आवृत्ति ऑप्शन नंबर फर्स्ट में दिया है। इसके बाद में आप बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखेंगे आप सभी यहाँ पर दिए गए परिपथ में दोनों तारों के मध्य किस वस्तु को रखने पर बल्ब जल जाएगा? तो लोहे की छड़ को रखने पर बल्ब जल जाएगा। इसके बाद में यहाँ पर नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, किसी कोण पर झुके दो दर्पण कितने प्रतिबिंब बना सकते हैं? तो यहाँ पर अनेक प्रतिबिंब बना सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन देखेंगे, संचरणी रोगों का मुख्य रोग वाहक है, कौन सा रोग वाहक होता है? तो घरेलू मक्खी, घरेलू मक्खी से संचरणी रोग होते हैं। इसके बाद में रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए वाले अति महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पर जुकाम, फ्लू एवं खांसी अधिकतर द्वारा होते हैं, विषाणु के द्वारा होते हैं, तो खाली स्थान में आपको यहाँ पर विषाणु लिखना है। वाहनों के लिए सबसे कम प्रदूषक ईंधन है, तो C N G, C N G वाहनों के लिए महत्वपूर्ण है, ये याद रखेंगे। इसके बाद में नेप्थलीन की गोलियां से प्राप्त की जाती है, तो कोलतार से प्राप्त की जाती है। संकटापन्न स्पीसीज का पुस्तक में रिकॉर्ड रहता है, तो रेड डाटा बुक में रहता है, यहाँ पर याद रखना है जो संकटापन्न प्रजातियां हैं उनका। अमीबा में जनन विधि से होता है, तो द्विखंडन विधि से अमीबा में जनन होता है। यहाँ पर आपको नेक्स्ट क्वेश्चन याद रखना है, देखिएगा आप सभी और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। अग्नाशय हार्मोन का स्रावण करता है तो इंसुलिन। घर्षण बल बल का एक उदाहरण है तो संपर्क बल का उदाहरण है। किसका? संपर्क बल का। निर्वात में ध्वनि की चाल होती है, कैसी होती है? शून्य होती है निर्वात में ध्वनि की चाल। इसके बाद में आप देखेंगे यदि आपतन कोण का मान 45 डिग्री है तो परावर्तन कोण का मान कितना होगा? तो परावर्तन कोण का मान भी 45 डिग्री होगा। नमक युक्त विलयन विद्युत का होता है तो विद्युत का सुचालक होता है नमक युक्त विलयन। अब हम देखेंगे अति लघुत्तरीय प्रश्नों के उत्तर। यहाँ पर पहला प्रश्न है, जंतुओं और पौधों में सूक्ष्म जीवों द्वारा होने वाले दो दो रोगों के नाम बताइए। तो जंतुओं में सूक्ष्म जीवों द्वारा होने वाले रोग है एंथ्रेक्स, ये जीवाणु द्वारा होता है, और दूसरा है खुर एवं मुंह का रोग, ये विषाणु द्वारा होता है। पौधों में सूक्ष्म जीवों द्वारा होने वाले जो रोग है वो इस प्रकार हैं। देखिए आप सभी, पौधों में नींबू कैंसर जीवाणुओं के द्वारा होता है, गेहूं की रस्ट ये कवक के द्वारा होता है। अब आप देखेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, प्रतिजैविकों का उपयोग करते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए? तो उत्तर में आपको याद रखना है, प्रतिजैविकों का उपयोग करते समय निम्नलिखित सावधानियां रखनी चाहिए। डॉक्टर की सलाह पर ही प्रतिजैविक दवाएं लेनी चाहिए। सर्दी जुकाम एवं फ्लू में प्रतिजैविक नहीं लेना चाहिए, ठीक है। और इसके बाद में यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, भारत में प्राकृतिक गैस कहाँ कहाँ पाई जाती है? उत्तर में आपको याद रखना है, भारत में प्राकृतिक गैस त्रिपुरा, राजस्थान, महाराष्ट्र और कृष्णा गोदावरी के डेल्टा में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, किसी पृष्ठ पर लगने वाले दाब को परिभाषित कीजिए। तो यहाँ पर किसी पृष्ठ फेर में प्रति एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले दाब बल को दाब कहते हैं। दाब बराबर बल बटे क्षेत्रफल जिस पर बल लगाया जाता है। ये आप उत्तर में याद रखेंगे। और इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव में देखेंगे, बंद कमरे में कोयला या सिगड़ी जलाकर सोना क्यों खतरनाक होता है? तो यहाँ पर आपको याद रखना है, बंद कमरे में ऑक्सीजन की मात्रा सीमित होती है, इस कारण कोयला सिगड़ी जलाकर सोने से ईंधन का अपूर्ण वहन होगा, जिसके फलस्वरूप विषैली गैस कार्बन मोनोऑक्साइड बनेगी, इससे मृत्यु भी संभव है। ठीक है, यहाँ पर इसलिए याद रखना, बंद कमरे में कोयला या सिगड़ी जलाकर सोना खतरनाक होता है। अब बाकी क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स से लेकर के तो बाकी के क्वेश्चन आपको नेक्स्ट वीडियो में बताए जाएंगे। विज्ञान कक्षा 8वीं एमपी बोर्ड ये वार्षिक परीक्षा के लिए प्रश्न बैंक आ चुकी है।